सुभह का जो समय होता है वह काफी जादा महतपून और खास होता है हर एक व्यक्ति अपने जीवन में यहीं चाहता है कि उसके जीवन में सुख सम्रिद्धी और धनकी कभी भी कमी ना हो लेकिन कई बार ऐसा जैसे सोचते हैं वैसा हो नहीं पाता है काफी लोग महनत बहुत अधिक करते हैं लेकिन महनत का कोई लाब नहीं मिल पाता है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे खास प्रयोग के बारे में बताएंगे जो केवल आपको सुभे के समय करना है और जैसे जैसे आप इस प्रयोग को करना शुरू करेंगे वैसे ही आपके जीवन में बदलाव तुरंत ही आपको देखने को मिल जाएगा यानि के जिस दिन से भी करना शुरू करेंगे उसके अगले दिन से ही किसमत भलवान बननी बिल्कुल शुरू हो जाती है तो ध्यान से इस वीडियो को देखकर सभी बातों को आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है कि इस क्रिया को करना किस प्रकार है लेकिन उससे पहले भगवान शिव को नमस्कार अवश्य कर लें वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में ओमनमस शिवाय लिखकर जिससे भगवान शिव की किरपा अपर हमेशा बनी रहे तो दोस्तों आपको बता दें कि जो सुबह का जो समय होता है उस समय काफी लोग एक गलती को ये करते हैं कि जिस समय उनकी आखे खुल जाती हैं उसी समय वो केवल बैड पर ही बैटे रहते हैं यानि के बैड पर ही लेटे रहते हैं और कुछ ना कुछ सोचते ही रहते हैं खास कर कि जिन लोगों के जीवन में दुख होता है तो उन लोगों को ये आदत बहुत ही जादा अधिक होती काफी लोग इनी चीजों के बारे में नहीं जानते हैं इसलिए उनके जीवन में बदलाव नहीं आता है आपको बदा दें कि सुबह ही वो समय होता है जिस समय से आप अपने जीवन को बदल सकते हैं अगर आप अपनी सुबह को नहीं बदल सकते हैं तो फिर जीवन भी बदलन आप कर सकते हैं लेकिन जैसे ही आपकी आँखे खुलती हैं आँखे खुलते ही आपको बिलकुल बैड से नीचे उतर जाना है यानि के जैसे ही आपकी आँखे खुलती हैं तो इस परकार की आदत काफी लोगों को ये होती है कि वो बैड पर ही लेटे लेटे कुछ ना कुछ स कि अब उठेंगे अब उठेंगे लेकिन एप नहीं पाते हैं, ऐसा करने से उनके दिमाग पर एक बहुत ही घहरा असर पड़ता है क्योंकि जी समय आप सो रहे होते हैं इस समय आप तो सो जाते हैं लेकिन आपको जो माइंड है सबकॉंशेस माइंड वो जागता रहता है और जैसे ही आपकी आँके खुलती हैं तो दोनों जो माइंड होते हैं वो दोनों जागरत अवस्था में होते हैं इसलिए तुरंद ही आपको उठ जाना चाहिए किसी भी चीज के बारे में सुबह के सम और ना ही डिसकस किया करें अब दूसरी चीज ये है कि जब भी रात को आप सोते हैं तो सोने से पहले आपको अपने सिरहने एक मिट्टी के बरतन में थोड़ा सा पानी भरके अपने सिरहने रखकर रोज इसी प्रकार सोना है और जब आप सुबह उठते हैं तो सुबह उठते से ही इस प्रयोक को सर्व परत्म आपको सबसे पहले करना है अब इस बात का भी ध्यान रखना है कि जैसे जैसे आप इस पौधे में जल चड़हते जाएंगे तो उस पौधे का भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि जैसे यह पौधा बड़ा होता जाएगा वैसे ही किसमत आपकी बलवान होती जाएगी आपकी जिन्दगी भी बड़ी होती जाएगी और जीवन में कोई भी आपको नहीं रोक पाएगा ये एक ऐसा खास प्रयोग है जिसे जो कोई भी विक्ती सचे मन से बिलकुल होते हैं वैं आपके फेवर में हो जाते हैं बलकि ये एक ऐसा प्रयोग है जो पित्रों की भी किरपा प्राप्ती कराता है और अगर आपके घर के आसपास कहीं पीपल का व्रिक्ष है पीपल का पेड़ है तो फिर तो और भी जादा आच्छा है अगर सुबह उठते ही आप वहाँ पर जाकर इस जल को पीपल के व्रिक्ष पर चड़ा सकते हैं तो ये कारे बिलकुल जिंदगी को पलट देने वाला होता है काफी लोग तो ऐसे होते हैं कि बहुत ज़्यादा अधिक महनत करते हैं उन्हें अफसर भी मिलते हैं लेकिन उनके किसमत बलवान नहीं होती है कोई भी सुक उन्हें सब कुछ होते हुए भी नहीं मिल पाता है हमेशा ही केवल दुखी ही रह जाते हैं बलकि जिस भी चीज की कामना वह करते हैं जिस भी चीज की उनकी इच्छा होती है मनों कामना होती है किसमत बलवान ना होने की वज़े से वो चीज भी उनसे च्छ लेकिन इतना जल आपको लेना है जिससे उसमें कम से कम धाई सो एमल पानी तो जरूर ही आना चाहिए तो इस प्रकार नहीं करना है कि दिये का इस्तिमाल या और कोई छोटी सी चीज का इस्तिमाल नहीं करना है बलकि जो करवा होते हैं उसमें आप जल भरके रख सकते हैं यह स बिल्कुल भी नीद नहीं आती है बुरे स्वबन आते हैं तो इस प्रयोग को करने से इस परिशानी में भी राहत मिलती है और काफी लोगों के प्रशन ये होते हैं कि उनके घर में अचानक से पीपल का वरिक्ष पीपल का छोटा सा पोधा उग जाता है तो ऐसे में क्या करना चाहिए तो दोस्तों आपको बता दें कि कभी भी आपको ऐसे ही इस पोधे को उखाड़ कर नहीं फैकना चाहिए और इसे घर में बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए यानि कि आप इसे बिल्कुल भी ना रहने दिया करें आप इस बात का धियान रखा करें कि कि किसी भी स साथधानी पूर्वक बिल्कुल निकाल कर कहीं भी सुनसान जगह में या फिर कहीं भी पार्क में जाकर आपको इसे दुबारा लगा देना चाहिए इस प्रकार अगर आप करते हैं तो कोई भी किसी भी प्रकार का दोश नहीं लगता है इस खास जानकारे को अन्य लोग के साथ भी अवश्य शेयर करें जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाब उठा सकें तो दोस्तों आज के लिए के वल इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में ओम नमस्षिवाय हरहर महादेव